नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
सीएम हेमंत सोरेन लातेहार से करेंगे किसान क्रेडिट कार्ड के लिए शुभारंभ। Jharkhand के किसानों को बड़े पैमाने पर किसान क्रेडिट कार्ड मुहैया कराने के लिए कृषि विभाग एसएलबीसी के साथ मिलकर मेगा कैंप लगाएगी। बता दें, इसी कड़ी में 8 जून से प्रथम केसीसी कैंप आयोजित की गई। वहीं 23 जून को मेगा कैंप सभी प्रखंडों में किया जाना है। विशेष अभियान के माध्यम से 9 लाख आवेदन बैंकों में जमा की गई है, जो प्रक्रियाधीन है। अब तक 4 लाख आवेदनों की स्वीकृति भी दी गई है। केसीसी का शिविर प्रखंड स्तर पर लगेगा, उसमें सभी बैंकों के पदाधिकारी सहित कृषि विभाग के पदाधिकारी भी उपस्थित रहेंगे। बता दें, कृषि विभाग के सचिव अबू बकर सिद्दीकी ने मंगलवार को संवाददाता सम्मेलन को संबोधित करते हुए बताया कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और कृषि मंत्री बादल के प्रयासों से Jharkhand के किसानों को किसान क्रेडिट कार्ड से आच्छादित करने का प्रयास लगातार किया जा रहा है। राज्य सरकार की तरफ से पीएम किसान योजना से सूचीबद्ध किसानों में से अब तक 15 लाख किसानों को केसीसी से आच्छादित किया जा चुका है। अन्य बचे हुए सभी बिरसा किसानों को भी केसीसी उपलब्ध कराया जाना है। Jharkhand में मानसून सक्रिय है। मानसून से जुड़ी गतिविधियों में बुधवार को राज्य के कई इलाकों में अच्छी बारिश हुई है। रांची, लोहरदगा, गुमला, सिमडेगा, बोकारो, हजारीबाग, पूर्वी एवं पश्चिमी सिंहभूम, मेदिनीनगर, चतरा, लातेहार, गढ़वा, सरायकेला, खरसावां, पाकुड़, देवघर, dumka, गोड्डा जिला में कई जगह पर हल्के से मध्य दर्ज की बारिश के साथ मेघ गर्जन, वज्रपात हुई है। इस दौरान 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से हवा का बहाव भी होता रहा है। Jharkhand में होगी चालीस हजार नियुक्तियाँ। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने बुधवार को प्रोजेक्ट भवन सभागार में राज्य विधि विज्ञान प्रयोगशाला के लिए सैंतीस सहायक निदेशक और छप्पन वैज्ञानिक सहायकों को नियुक्ति पत्र दिया। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने कहा कि अवर सेवा के पद पर बारह हजार नियुक्तियों के लिए प्रस्ताव भेजा जा चुका है। राज्य सेवा आयोग को चालीस हजार पदों पर नियुक्तियों के लिए प्रस्ताव भेजने जा रहे हैं। अपने संबोधन में मुख्यमंत्री ने एक बार फिर केंद्र सरकार पर एक लाख छत्तीस हजार करोड़ के बकाया की बात दोहराई है। देवघर रोपवे हादसे की जांच रिपोर्ट में लगेंगे पंद्रह दिन और। देवघर जिले के मोहनपुर प्रखंड में त्रिकूट पर्वत पर 10 अप्रैल को हुए रोपवे हादसे में तीन लोगों की मौत और दर्जन भर के जख्मी होने के मामले की जांच के लिए गठित समिति को Jharkhand सरकार से जांच के लिए मिला दो महीने का वक्त खत्म हो चुका है। जानकारी के मुताबिक अभी जांच पूरा होने में करीब पंद्रह दिनों का वक्त और लगेगा। Jharkhand सरकार ने उन्नीस अप्रैल को ही जांच समिति गठित करते हुए दो महीने के भीतर पूरे मामले की जांच रिपोर्ट मांगी थी।
हेमंत सोरेन की सीबीआई जांच मामला। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन द्वारा अपने नाम पर खदान लीज लेने और उनके भाई बसंत सोरेन के करीबियों द्वारा सेल कंपनियों में निवेश करने की सीबीआई जांच को लेकर दाखिल जनहित याचिका पर गुरुवार को Jharkhand हाईकोर्ट में सुनवाई हो रही है। बता दें, यह मामला चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन व जस्टिस एस एन प्रसाद की खंडपीठ में सुनवाई के लिए सूचीबद्ध है। इस मामले की वर्चुअल सुनवाई होगी। इधर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की ओर से आई याचिका दाखिल कर इस मामले में हाई कोर्ट से और समय देने की मांग की गई है। सहायक अभियंता नियुक्ति पीटी परीक्षा के आरक्षण मामला। Jharkhand हाई कोर्ट में बुधवार को जस्टिस राजेश शंकर की अदालत में सहायक अभियंता नियुक्ति की प्रारंभिक परीक्षा में आरक्षण देने के खिलाफ दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। मामले में प्रार्थी की ओर से बहस पूरी कर ली गई है। अब इस मामले में राज्य सरकार और जेपीएससी की ओर से बहस होगी। इसके लिए अदालत ने 28 जून की तिथि निर्धारित की है। सुनवाई के दौरान प्रार्थी के अधिवक्ता अमृतांश वत्सल ने अदालत को बताया कि सहायक अभियंता नियुक्ति मामले में दो सौ छप्पन अभ्यर्थियों को अनारक्षित श्रेणी में शामिल किया गया है, जो आरक्षित श्रेणी से आते हैं। जेपीएससी ने प्रारंभिक परीक्षा में कोटिवार परिणाम जारी किया है। ईडब्ल्यूएस में महिला अभ्यर्थी का अलग से परिणाम जारी किया गया है। राज्य भर में कोर्ट व न्यायिक पदाधिकारियों की सुरक्षा की होगी समीक्षा। देवघर कोर्ट परिसर में बेऊर जेल से पेशी के लिए लाए गए अमित सिंह की हत्या ने कोर्ट परिसर की सुरक्षा पर सवाल खड़ा किए हैं। देवघर में घटित घटना के बाद राज्य पुलिस मुख्यालय इस वारदात को लेकर काफ़ी गंभीर है। राज्य के सभी कोर्ट परिसर व न्यायिक पदाधिकारियों के आवासीय परिसरों की सुरक्षा व्यवस्था की समीक्षा करने व उसी अनुसार सुरक्षा व्यवस्था को सुदृढ़ करने का आदेश पुलिस मुख्यालय ने दिया है। बता दें, डीजीपी नीरज सिन्हा के आदेश पर आईजी अभियान अमोल वी होमकर ने इस संबंध में सभी जिलों के एसपी को पत्र लिखा है। आंगनबाड़ी सेविका और सहायिकाओं का मांगों के समर्थन में धरना। Jharkhand प्रदेश आंगनबाड़ी वर्कर्स यूनियन खूंटी जिला इकाई के बैनर तले जिले की आंगनबाड़ी सेविका और सहायिकाओं ने बकाया मानदेय भुगतान सहित अन्य मांगों को लेकर बुधवार को समाहरणालय के समक्ष धरना दिया। संघ की जिला अध्यक्ष रंजीता देवी के नेतृत्व में आयोजित धरना में विशेष रूप से संघ के प्रदेश कार्यकारी अध्यक्ष बाल मुकुंद सिन्हा सहित सैकड़ों की संख्या में आंगनबाड़ी सेविका और सहायिका शामिल हुए। घंटों चले धरना के बाद उपायुक्त शशि रंजन को एक पाँच सूत्री मांग पत्र समर्पित किया गया। नेतरहाट फील्ड फायरिंग रेंज अधिसूचना रद्द हो। नेतरहाट फील्ड फायरिंग रेंज की अधिसूचना रद्द करने की मांग को लेकर केंद्रीय जन संघर्ष समिति की ओर से लातेहार के प्रभावित गांवों के ग्रामीणों ने रैली निकालकर विरोध प्रदर्शन किया। रैली बाजार टांड से शुरू होकर मेन रोड होते समाहरणालय तक गई। समाहरणालय के मुख्य द्वार पर तैनात पुलिसकर्मियों ने विरोध प्रदर्शन कर रहे लोगों को अंदर नहीं जाने दिया।
इससे लगभग एक घंटे तक समाहरणालय का मुख्य द्वार जाम रहा। रैली और विरोध प्रदर्शन में महिलाओं की संख्या सबसे अधिक थी। रैली और विरोध प्रदर्शन के बाद मुख्यमंत्री के नाम डीसी को ज्ञापन सौंपा गया। मांडर विधानसभा उपचुनाव गुरुवार को वोटिंग। रांची जिला अंतर्गत मांडर विधानसभा का उपचुनाव 23 जून गुरुवार को है। इस चुनाव में कांग्रेस, भाजपा समेत 14 प्रत्याशी चुनावी मैदान में हैं। इस उपचुनाव को लेकर सभी प्रशासनिक तैयारी पूरी हो गई है। मतदान कर्मी अपने अपने बूथों पर पहुँच गए हैं। वहीं सुरक्षा की भी चाक चौबंद व्यवस्था है। बता दें कि कांग्रेस विधायक बंधु तिर्की के सदस्यता रद्द होने के बाद उपचुनाव हो रहा है। 26 जून को काउंटिंग है। आईएएस पूजा की रिमांड अवधि 5 जुलाई तक बढ़ी। आईएएस पूजा सिंघल और सीएस सुमन सिंह की न्यायिक हिरासत को एक बार फिर बढ़ा दी गई है। ईडी की विशेष अदालत में दोनों की वर्चुअल पेशी की गई। पेशी के बाद विशेष अदालत ने दोनों की रिमांड अवधि 5 जुलाई तक बढ़ा दी। बताते चले कि इससे पहले पूजा सिंघल से 14 दिनों तक ईडी ने पूछताछ की थी। वहीं सुमन सिंह से 13 दिनों तक पूछताछ की गई थी। बीते 6 मई से ईडी की कार्रवाई जारी है। राष्ट्रपति प्रत्याशी द्रौपदी मुर्मू ने की पूजा। राष्ट्रपति पद की प्रत्याशी द्रौपदी मुर्मू उड़ीसा के मयूरभंज जिले के रायरंगपुर से रायसीना की उड़ान भरने की तैयारी में हैं। मंगलवार को एनडीए की ओर से राष्ट्रपति पद की प्रत्याशी के रूप में नाम घोषित होने के बाद उन्होंने रायरंगपुर के विभिन्न मंदिरों में पहुंचकर पूजा अर्चना की। उन्होंने रायरंगपुर के जगन्नाथ मंदिर, शिव मंदिर, लक्ष्मी मंदिर, शनि मंदिर आदि पहुंचकर माथा टेका। यहाँ उन्होंने खुद ही मंदिर परिसर में झाड़ू लगाकर सफाई की, साथ ही पूजा अर्चना की। मालूम हो कि उड़ीसा में मंत्री व झारखंड के राज्यपाल रहते हुए भी द्रौपदी मुर्मू अक्सर रायरंगपुर के जगन्नाथ मंदिर में आती जाती रहती हैं। Jharkhand के बीआरपी सीआरपी की मांग होने वाली है पूरी। झारखंड के बीआरपी सीआरपी अस्थायी होंगे, इसके लिए नियमावली बनाई जाएगी। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो की अध्यक्षता में मंगलवार को हुई बैठक में यह निर्णय लिया गया। राज्य में लगभग तीन हजार बीआरपी सीआरपी पंद्रह साल से कार्यरत हैं। इनकी नियुक्ति सर्व शिक्षा अभियान के तहत की गई है। बीआरपी सीआरपी काफ़ी दिनों से अस्थायीकरण की मांग कर रहे हैं। इनकी सेवा शर्त नियमावली के लिए प्राथमिक शिक्षा निदेशक की अध्यक्षता में कमेटी गठित की जाएगी। गुमला पुलिस के हत्थे चढ़ने से बचा नक्सली बहुरा मुंडा। गुमला पुलिस ने जेजेएमपी उग्रवादी संगठन के खिलाफ बड़ी उपलब्धि हासिल की है, परंतु पुलिस ने नक्सली बहुरा का काफ़ी हथियार बरामद किया है। पुलिस की दबिश के बाद एक बड़ी घटना घटित होने से रह गई। बता दें, मंगलवार को एसपी डॉक्टर एहतेशाम वकारिब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया। उन्होंने बताया कि गुप्त सूचना मिली कि पिछले कई सालों से फरार प्रतिबंधित नक्सली संगठन जेजेएमपी के सक्रिय सदस्य बहुरा मुंडा पिता शनिचरा मुंडा अपने साथियों के साथ ग्राम लूरू में बड़ी घटना को अंजाम देने के लिए एकत्रित हुआ था।
राहुल गांधी का कांग्रेस सत्याग्रह। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी को ईडी के द्वारा बार बार बुलाए जाने के विरोध में पार्टी ने सत्याग्रह का सहारा लिया है। सभी राज्यों से नई दिल्ली में आयोजित इस कार्यक्रम में भाग लेने के लिए नेता और पार्टी पदाधिकारी जा रहे हैं। बुधवार को Jharkhand से बड़ी संख्या में कांग्रेस नेता पहुँचे। इसका नेतृत्व प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर कर रहे हैं। राजेश ठाकुर ने नई दिल्ली में राहुल गांधी को ईडी के माध्यम से परेशान करने, विपक्ष की आवाज़ को दबाने, सेना का राजनीतिकरण करने आदि का आरोप लगाते हुए कहा कि संविधान और लोकतंत्र के साथ साथ देश की धर्मनिरपेक्षता को बचाने के लिए कांग्रेस लगातार सत्याग्रह के माध्यम से संघर्ष कर रही है। हेमंत सोरेन के लिए द्रौपदी मुर्मू का समर्थन करना कितना मुश्किल। Jharkhand के मुख्यमंत्री और झामुमो के कार्यकारी प्रमुख हेमंत सोरेन के लिए बहुत मुश्किल होगा पहली आदिवासी राष्ट्रपति उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू का समर्थन न करना। बता दें, आदिवासी बहुल छत्तीसगढ़, Jharkhand और उड़ीसा के कांग्रेस विधायकों के सामने भी संभवतः यही दुविधा रहेगी। बहरहाल, राष्ट्रपति चुनाव के दौरान Jharkhand मुक्ति मोर्चा के रुख पर सबकी नज़र है। राजग की प्रत्याशी द्रौपदी मुर्मू और विपक्ष के साझा प्रत्याशी यशवंत सिन्हा में से एक के नाम पर मुहर लगाने में झामुमो को वक्त लगेगा। वकीलों पर सरकारी खजाना लुटा रहे हेमंत सोरेन। गोड्डा के भाजपा के सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे ने सीएजी गिरीश चंद्र मुर्मू को पत्र लिखकर यह जानकारी दी है कि Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन अपना निजी केस भी सरकारी खर्चे से लड़ रहे हैं। उन्होंने अपने ऊपर चल रहे मामलों की पैरवी में देश के जाने माने वकील कपिल सिब्बल, मुकुल रोहतगी, पल्लवी लंगर, महाधिवक्ता व उनकी टीम को लगा रखा है। इस पर राज्य सरकार के खाते से एक करोड़ रुपए से अधिक राशि का भुगतान भी हो चुका है। Jharkhand हाई कोर्ट के अस्थायी जज बने justice Subhash Chandra. Jharkhand high court के जस्टिस सुभाष चंद्र ने अस्थायी जज के रूप में शपथ ली है। Chief justice doctor Ravi Ranjan ने उन्हें पद एवं गोपनीयता की शपथ दिलाई। जस्टिस सुभाष चंद्र की नियुक्ति एडिशनल जज के रूप में इलाहाबाद हाई कोर्ट में हुई थी। इसके बाद उनका ट्रांसफर Jharkhand हाई कोर्ट में कर दिया गया। कुछ दिन पहले कानून एवं न्याय मंत्रालय ने उन्हें अस्थायी जज बनाया है। इसको लेकर राष्ट्रपति के आदेश और जारी अधिसूचना को हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार जनरल ने पहले अंग्रेजी और बाद में हिंदी में पढ़कर सुनाया। इसके बाद chief justice doctor Ravi Ranjan ने उन्हें शपथ दिलाई। गढ़वा में जमीन विवाद, दो की मौत। गढ़वा जिले में एक बार फिर जमीन के लिए खूनी संघर्ष हुआ है। सदर थाना क्षेत्र के सुखबाना गाँव में हुए इस विवाद में दो लोगों की हत्या पीट पीट कर कर दी गई। फिलहाल पुलिस ने मारे गए दोनों लोगों के शव पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दिए हैं और मामले की जाँच शुरू कर दी गई है। बताया जाता है कि भूमि विवाद को लेकर बुधवार देर रात कामेश्वर सिंह के पुत्र विमल सिंह पर कुछ लोगों ने गोलियाँ चलाई, इससे वे घायल हो गए।
जल्द जारी होगा Jharkhand बोर्ड बारहवीं आर्ट्स का रिजल्ट। Jharkhand बोर्ड जल्द ही कक्षा बारहवीं आर्ट्स और कॉमर्स स्ट्रीम का रिजल्ट जारी कर देगा। 21 जून को Jharkhand एकेडमिक काउंसिल ने बारहवीं साइंस और दसवीं के परिणाम घोषित किए थे। Jharkhand बोर्ड कक्षा बारहवीं आर्ट्स और कॉमर्स की परीक्षा में शामिल हुए स्टूडेंट काफ़ी बेसब्री से अपने रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं। उम्मीद की जा रही है कि बोर्ड जल्द ही इस बाबत कोई नोटिफिकेशन जारी करेगा। वहीं स्टूडेंट को सलाह दी जाती है कि वे बोर्ड रिजल्ट 2022 से जुड़ी अपडेट देखने के लिए वेबसाइट चेक करते रहें। धन्यवाद।